एगर आप एक AC खरिदने के बारे में सोच रहे हो और उसके साथ ये भी सोच रहे हो कि यार AC तो महंगा होगा और उससे भी महंगा होगा AC का बिल तो चिन्ता मत कीजिए क्योंकि प्रधान मंत्री या मोदी सरकार देने वाले है हर घर में AC यह इसी कैसे मिलेगा, किन को मिलेगा, कैसे अपलाई करना होगा, सारा डीटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, जानना है तो ज़रू से वीडियो का अंतिक देखिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास तो बेल आइकन को बिदा दीजिए, इसके बारे में इन फ्यूचर और भी टीटेल्स जानने के लिए, दोस्तो मैं हो उत्सव, आप देखिए उत्सव लॉक्स, तैट बिंसेड, चुलो, शुड़ करा जाएगा, मोधी सरकार ने ये डिसाइट किया है, के हर घर में अभी एसी दिया जाएगा, इसके पहले जैसे आपके LED बल्ब और पंखा दिया गया था, LED और पंखा जो दिया गया था उस योजना का नाम था उजाला योजना और ये जो AC दिया जाएगा इसका नाम रखा गया है प्रधान मंत्री AC योजना ये AC देके सरकार का लक्ष है कि लोगों को गर्मी से राहत देना और गर्मी से छुटकारा देना ये AC आपको कैसे इतने सस्थे मिलेंगे ये जो AC होने वाले है मार्केट में आपका जो अच्छे कंपनिया का जो AC होता है उस AC से ये गवर्मेंट का AC होगा ये आपका 15 से 20 परसंट तक आपका सस्ता होने वाला है बाजार में जो आपको 5 स्टर ACS मिलता है उससे भी ये 15 से 20 परसंट तक सस्ता होगा सरकारी कंपणी EESL को दिया किया है ये जिम्मेदारी जिनोंने इसके पहले LED बल्ब्स और पंखा भी बनाया था और लोगों में distribute भी किया था इस AC में कितना बिजली खर्चा होगा ये AC सिर्फ कीमत में ही सस्ता नहीं आपका बिजली का बिल भी इसमें कम आएगा क्योंकि इस AC में आपका जो 5-star AC में जितना बिल होता है उससे 35-40% तक आपको कम बिजली का बिल उठेगा इसमें मैं आपको बताकर रखता हूँ कि इस AC में आपको एक्सचेंज ओफर भी मिलेगा अगर आपको पस ऑल्लीड एक AC है और अगर आप चाहते हो कि उसको एक्सचेंज करा कि ये AC लेने के लिए वह भी possible होगा कैसे मिलेगा ये AC आपके मन में definitely ये question तब तक आ चुका होगा जुलाई महीने से घर बैठे आप इस AC को बुक कर पाओगे और ये AC बुक करने के एक महीने के अंदर आपके घर में ये AC इंस्टॉल हो जाएगा ये AC आपको सस्ता भी मिल रहा है बिजली का बिल भी सस्ता आ रहा है उसके साथ इस AC में आपको एक साल से पांच सल तक का guarantee भी बिलेगी तो इस AC को आप ऑनलाइन खरीत पाओगे इस AC में आपका बिजली का बिल कम आएगा यहाँ पे exchange भी available होगा लेकिन यहाँ पे एक terms and condition ह कि ये AC उन ही लोग book कर पाएंगे जिनके खुद के नाम पे बिजली का बिल आता है इस AC का एक खासियत है कि इस AC में आप 24 से 26 डिगरी के अंदर ही आपको temperature रखना होगा जिस तरह जापान में आपका जितने भी AC इसे वहाँ पे 28 डिगरी आपको AC का temperature पहले से ही set मिलता है ना आप उसको बढ़ा सकते हो ना आप इसको घटा सकते हो ये होने से आपका बिजली का बिल कम आता है घर आपका अच्छी तरीके से ठंडा होता है और आपका AC का जो longevity है वह भी बढ़ता है इस तरह का temperature set AC होने के वज़ा से हर साल आपको 20 billion units का energy सेव होगा तो अब cooler नहीं AC खरीद दिये इस scheme का फायदा उठाते हुए in future मैं आपको वीडियो बना के बता दूँगा किस तरह से AC को बुक करना होगा कौन से website पे जाना होगा सारा चीजे मैं आपको बता दूँगा तो उसके लिए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करके पास्में बेल आक करेंगा और जरू सब्सक्राइब करते हैं को बजाद दीजिए गा दोस्तों थैंक्यों सो मच फॉर वाचिंग आई लव यू चलो बाई जैगिंद